हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम यूनिट फर्स्ट का आखिरी टॉपिक Set Theory यानी कि समुच्चय सिद्धांत शुरू करेंगे। ये एक छोटा सा चैप्टर है जिससे आपका पिछले साल 2019 न्यू सिलेबस के पेपर में एट मार्क्स का पूछा गया है। ये चैप्टर हो सकता है अगर आपने पुरानी बुक ली हो तो उसमें आपको ना मिले, तो ज़्यादा लंबा चैप्टर नहीं है, दो वीडियोस में हमारा ये कवर हो जाएगा। तो सिलेबस के सारे टॉपिक्स को कवर करते हुए हम क्विकली इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि sets यानी समुच्चय होते क्या हैं। तो समुच्चय होते हैं सुपरिभाषित वस्तुओं का संग्रह यानी कि collection of well defined things. कोई भी ऐसी थिंग्स हैं जो कि वेल डिफाइंड हैं, आप पॉइंट आउट कर सकते हैं कि कौन-कौन सी वस्तुओं के बारे में बात की गई है, तो उनका जो कलेक्शन होता है उसे समुच्चय यानी कि सेट कहा जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं ले लूँ सेट ऑफ ऑड नंबर्स, विषम संख्याओं का समुच्चय। तो आप जानते हैं विषम संख्याएँ होती है one, three, five, seven, nine, so on up to infinity. तो इसे हम रिप्रेजेंट करते हैं एक कर्ली ब्रैकेट, जिसे आप मझला कोष्ठ भी कहते हैं, इसमें इसके एलिमेंट्स लिख दिए जाते हैं और बीच-बीच में कॉमा इसमें लगाया जाता है। इन्हें कहते हैं जो अंदर हैं इन्हें कहा जाता है एलिमेंट्स या फिर अवयव, और इन्हें बाहर से एक कर्ली या मझले ब्रैकेट में, बीच का ब्रैकेट जिसे आप कहते हैं, उसमें दिखाया जाता है। इसके बाद आता है सेट ऑफ वाउल्स भी एक एग्जाम्पल हो सकता है। जैसे कि अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर जो होते हैं ए ई आई ओ यू, तो ये वेल डिफाइंड है, आप जानते हैं सेट ऑफ वाउल्स कहा गया है तो इनकी बात की जा रही है, इन्हें आप दिखाएँगे, एलिमेंट्स हो गए ये इस सेट के, और पूरे सेट को रिप्रेजेंट किया जाता है कैपिटल लेटर से ए बी इस तरह से। जैसे कि कक्षा के सबसे अच्छे बच्चों का समुच्चय, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर ये वेल डिफाइंड सेट नहीं है। सबसे अच्छे बच्चे कैसे निर्धारित की जाए, किए जाएँगे? हो सकता है जो बच्चे मैथ्स में बहुत अच्छे हैं वो इंग्लिश में वीक हैं, तो ये डिसाइड करने का कोई पैमाना नहीं है कि सबसे अच्छे बच्चे कौन से हैं। तो अगर यहीं पर ये कहा जाता कि मैथ्स में टॉप टेन मार्क्स लाने वाले दस बच्चे, तो हम डेफिनेटली बता सकते थे कौन-कौन से हैं और उनका सेट बना सकते थे। तो अब आप समझ गए होंगे कि वेल डिफाइंड का क्या मतलब है। तो sets represented by capital letters A B C, इन्हें कैपिटल लेटर्स से रिप्रेजेंट किया जाता है और कर्ली ब्रैकेट के अंदर इन्हें दिखाया जाता है। जो उसके एलिमेंट्स होते हैं ये अंदर जो हैं, इन्हें हम बीच में कॉमा लगा के सेपरेट करते हैं। तो ये होता है sets का कॉन्सेप्ट। Sets को रिप्रेजेंट करने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका होता है सारणीयन या रोस्टर मेथड भी जिसे कहते हैं, इंग्लिश में रोस्टर मेथड ही कहा जाता है। तो जैसे कि हम कर्ली ब्रैकेट लगाएँगे और उसके अंदर सारे एलिमेंट्स एक एक करके लिख देंगे। इसे कहा जाता है रोस्टर मेथड, लिस्ट कर दिए सारे अवयवों को। दूसरा मेथड होता है समुच्चय निर्माण विधि। तो समुच्चय निर्माण विधि में हम सारे अवयव नहीं लिखते हैं, बल्कि उन अवयवों में जो कॉमन है, जो उनकी विशेषता है, उसे लिख दिया जाता है। कर्ली ब्रैकेट यहाँ भी लगेगा, एक्स एलिमेंट को रिप्रेजेंट करेगा अवयव को, हम लिखेंगे एक्स सच that, x ऐसा है कि एक्स अंग्रेजी वर्णमाला का एक स्वर है, तो उसकी जो स्पेसिफिकेशन था, जो विशेषता थी, हम लिख देंगे। किसी भी तरह का होगा, कोई भी चीज़ है, जैसे कि इसे लिखा जा सकता था एक्स सच that x एक विषम संख्या है, तो इस तरह को बोलते हैं समुच्चय निर्माण विधि। और पहली वाली मेथड जिसमें हम सारे एलिमेंट्स लिखते हैं उसे हम बोलते हैं रोस्टर या फिर सारणीयन विधि। इसके बाद हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ सेट के बारे में, कितने प्रकार के सेट होते हैं। तो सबसे पहले आता है एम्प्टी सेट यानी कि रिक्त समुच्चय। एम्प्टी सेट का मतलब होता है ऐसा समुच्चय जिसके अंदर कोई भी अवयव नहीं है। एग्जाम्पल के लिए जैसे मैं कहूँ सौर मंडल में पृथ्वी के अतिरिक्त जल युक्त ग्रहों का समुच्चय, तो हमारा जो सौर मंडल है हम जानते हैं हमारा ग्रह अकेला ऐसा पृथ्वी है जिसमें जल है और कोई भी दूसरे प्लेनेट पे वाटर नहीं है, तो ऐसा कोई दूसरा प्लेनेट नहीं है पृथ्वी के अतिरिक्त लिखा हुआ है, तो अर्थ के अलावा कोई नहीं है। That means रिक्त समुच्चय होगा। रिक्त समुच्चय को फाई से या फिर सिंपल कर्ली ब्रैकेट जिसके अंदर कुछ नहीं लिखा गया है, इन दोनों तरीकों से दिखाया जाता है। कुछ स्टूडेंट इसको कर्ली ब्रैकेट भी लगा देते हैं, फाई भी लगा देते हैं, ये गलत तरीका है। इसका मतलब है कि इसके अंदर एक एलिमेंट है फाई, जबकि रिक्त समुच्चय में कोई एलिमेंट नहीं होता है। तो या तो आप फाई लिखेंगे या फिर केवल ब्रैकेट्स बना के छोड़ देंगे। तो इस तरह से एम्प्टी ब्रैकेट को दिखाया जाता है। एक और एग्जाम्पल मैंने लिया है, x such that x minus three equal to zero, x less than one. इसका मतलब है कि x minus three equal to zero को जब आप सॉल्व करेंगे तो x equal to three आएगा। X minus three equal to zero है, इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो x equal to three आएगा। लेकिन इसने लिखा है कि x less than one होना चाहिए, x तो ग्रेटर देन वन है, इसका मतलब कोई भी एलिमेंट नहीं आएगा। तो ये भी एक रिक्त समुच्चय का उदाहरण है। दूसरे प्रकार का सेट है फाइनाइट सेट या परिमित समुच्चय, नाम से ही पता चल रहा है, जिसमें अवयवों की संख्या, जिसमें जो एलिमेंट्स होंगे वो फाइनाइट होंगे, गिने जा सकते हैं। जैसे कि set of days of week, तो इसमें हम सेट बनाएँगे तो seven days, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday आपके आ जाएँगे। ये परिमित समुच्चय है। इनफाइनाइट सेट, अपरिमित समुच्चय, सेट ऑफ इवन नंबर्स, तो सेट ऑफ इवन नंबर्स जो होगा आपको मालूम है two, four, six so on up to infinity तक हो सकते हैं। तो जिसके अवयवों को गिना ना जा सके, जिसके एलिमेंट्स काउंटेबल नहीं हो, उसे हम अपरिमित समुच्चय या फिर इनफाइनाइट सेट कहते हैं।
फिर हम बात करेंगे इक्वल sets की। इक्वल sets का मतलब होता है जिसमें एलिमेंट सेम हो, जैसे कि ए बी सी डी है, अब इनका ऑर्डर बदल के दूसरा सेट लिख दिया है बी सी ए डी, लेकिन नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी इक्वल है, फोर एलिमेंट्स यहाँ भी है और यहाँ भी फोर एलिमेंट्स, सेम एलिमेंट्स हैं, बस उनका ऑर्डर बदला गया है, तो बी इक्वल्स टू ए हम कह सकते हैं, दोनों sets इक्वल है। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट सबसेट्स की, उपसमुच्चय क्या होता है। देखिए उपसमुच्चय का क्या मतलब होता है, जैसे आपको एक सबसेट, एक सेट गिवन है, एक समुच्चय गिना है, दिया हुआ है A equals to A B C D, तो इसके एलिमेंट्स को लेकर जो नए सेट बनाए जा सकते हैं उन्हें उपसमुच्चय कहा जाता है। जैसे कि मैंने इसका एक एलिमेंट ए लेकर ए, ए, एक अवयव वाला समुच्चय बना दिया, ये एक इसका उपसमुच्चय यानी सबसेट कहलाएगा। ये दूसरा सबसेट है, ये तीसरा सबसेट है। दो दो एलिमेंट मैं ले लूँ A B B C C D, तो ये तीन सबसेट्स बन गए, एक ए और डी भी हो सकता है। इसी तरह से ए बी सी को ले लूँ, बी सी डी को ले लूँ, ए सी डी को ले लूँ, चार के चार ले लूँ, तो कहने का मतलब जो आपको गिवन सेट है उसमें से कुछ एलिमेंट्स लेके या सारे ही एलिमेंट्स लेके आपने जो सबसेट बनाया, जो सेट बनाया नया, उसे सबसेट कहते हैं। एक बात ध्यान रखनी है कि फाई जो होता है, यानी कि अगर मैं इसमें से कोई भी एलिमेंट नहीं लूँगी तो मुझे फाई यानी कि ये सेट मिलेगा। फाई हर सबसेट का, हर सेट का सबसेट होता है। जो फाई होता है वह हर समुच्चय का उपसमुच्चय होता है। तो एक तो फाई हर एक का उपसमुच्चय होगा, दूसरा इटसेल्फ, जब हम चार के चार एलिमेंट्स ले लेंगे तो ए जो अपने आप आ जाएगा, ए बी सी डी मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, ये भी हमेशा इसका ये दिए हुए सेट का एक सबसेट होगा जिसे कि हम उपसमुच्चय कहते हैं। तो दिए हुए समुच्चय के कुछ या सभी अवयवों को लेकर बने हुए जो नए समुच्चय होते हैं उन्हें उपसमुच्चय कहा जाता है। अगर मैं एक एलिमेंट ए को लेकर जो सेट बना उसे बी से दिखाऊं तो बी ए का उपसमुच्चय है, बी ए का सबसेट है, इसे दिखाया जाता है इस तरह से, B is a subset of A, ये सी जैसा बनता है, इसको पढ़ते हैं B is a subset of A, ठीक है। अब बात आई पावर सेट यानी कि घात समुच्चय की। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मुझे लगता है कि इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपका टू मार्क्स का एग्जाम में पूछा जा सकता है। पावर सेट का मतलब हमने जो अभी सबसेट्स पढ़े थे, जितने भी सबसेट्स हैं उनका सेट यानी कि सेट ऑफ सबसेट्स, उपसमुच्चयों का समुच्चय कहलाता है घात समुच्चय या पावर सेट। एग्जाम्पल के लिए मैंने एक ले लिया A equals to one two three. तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे ए के कौन कौन से सेट सबसेट हो सकते हैं। तो मैंने आपको बताया सबसे पहले फाई, हर समुच्चय का उपसमुच्चय होता है, फाई आपको जरूर लिखना है और जो खुद है वो ज़रूर लिखना है। लास्ट में लिख देंगे जो इटसेल्फ ए था, जो भी गिवन था, शुरू में हमेशा लिखेंगे फाई। अब बीच में कैसे बनेंगे, एक बार एक एक एलिमेंट ले लीजिए वन टू थ्री, फिर दो दो एलिमेंट्स ले लीजिए वन टू वन थ्री और टू थ्री।
और ये वाला हम लिख चुके हैं। तो ये सारे sets को हम एक बार फिर से इनका सेट बनाएंगे, बीच में कॉमा कॉमा लगाएंगे और बाहर से कर्ली ब्रैकेट लगाएंगे। तो इसके सारे उपसमुच्चयों का समुच्चय जो होगा वो पी कैपिटल पी से दिखाएंगे, पावर सेट होगा। तो ऐसा क्वेश्चन 2019 में सेक्शन ए में पूछा गया है, जिसमें ये पूछा गया था कि Q equals to one two है, इसका घात समुच्चय यानी पावर सेट लिखिए। तो आपको इसके सारे सबसेट्स लिखने चाहिए थे। इसके सबसेट्स जो होंगे या मैं इसका पावर सेट बनाऊं तो सबसे पहले हमेशा फाइव लिखना है, फिर उसके बाद एक एक एलिमेंट लेके जो आता है वन, फिर टू, फिर उसके बाद जो पूरा का पूरा है वन कॉमा टू। तो इन सबको आप लिख रहे हैं, लास्ट में एक और बाहर से कर्ली ब्रैकेट लगाएंगे। तो इस तरह से आपको इन्हें करना है। एक और इम्पॉर्टेंट चीज है, चीज़ है कि हमें ये मालूम चल जाता है कि कितने अवयव आएंगे। तो आप क्या करेंगे, घात समुच्चय में जो अवयवों की संख्या होती है, number of elements in power set जो होता है वो होता है टू की पावर एन, टू की पावर एन होते हैं पावर सेट में अवयवों की संख्या। जैसे मैंने ये एलिमेंट, ये जो सेट लिया था इसमें one two three, three elements थे, तो इसके लिए जो टोटल आएंगे टू की पावर एन होता है, एन थ्री है तो टू की पावर थ्री यानी एट आएंगे। आप काउंट कर सकते हैं one two three four five six seven eight. जो गिवन क्वेश्चन था एग्जाम वाला, इसमें दो एलिमेंट्स हैं, तो टू की पावर टू यानी कि फोर एलिमेंट्स आएंगे, फोर sets सबसेट्स बन सकते हैं इसके। तो one two three four, four इसके उपसमुच्चय बन सकते हैं। तो इस तरह से आपको पावर सेट वाला क्वेश्चन करना है। आखिर में आता है यूनिवर्सल सेट यानी कि सार्वत्रिक समुच्चय। तो सार्वत्रिक समुच्चय ऐसा समुच्चय होता है कि दिए हुए सारे समुच्चय उस समुच्चय के उपसमुच्चय होते हैं। कहने का मतलब अगर आपको दिया हुआ है A equals to one, B equals to two three, C equal to one two three five, तो इसके सारे एलिमेंट्स को मिलाकर जो सेट आ जाएगा उसको हम यूनिवर्सल सेट कहते हैं। आप देखिए यहाँ से वन आ गया, टू थ्री यहाँ से आ गया, वन टू थ्री पहले आ चुके हैं, रिपीट नहीं करने होते हैं, तो ये आ जाएगा फाइव। तो one two three five universal set होगा और गिवन sets जितने भी हैं वो सभी इसके सबसेट्स यानी कि उपसमुच्चय होंगे। ए उपसमुच्चय होगा यू का, बी उपसमुच्चय होगा यू का और सी उपसमुच्चय होगा यू का। इन सभी के एलिमेंट्स you में मिल जाएंगे आपको। उपसमुच्चय यानी ए के सारे एलिमेंट्स you में होने चाहिए, वन है, बी के सारे एलिमेंट्स you में होने चाहिए, टू थ्री, सी के सारे elements one two three five इसमें होने चाहिए। तो ये था बेसिक कॉन्सेप्ट सेट का। और हाँ, टू मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ से आपका बन सकता है। सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन हम कल के वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं एग्जाम में। बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है और सिक्स मार्क्स का 2019 में पूछा गया है। तो आगे आपको अपनी स्क्रीन में प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स दिख रही हैं, आप इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कीजिए। इनका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, चाहें तो मेल भी कर सकते हैं, जैसा आप चाहें। कल हम पढ़ेंगे इसका सेकेंड पार्ट। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कोई डाउट्स हो तो कॉमेंट में लिखिए। Thanks for watching the video.